हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे होंगे। आज की वीडियो में हम HPPSC paper one history का डिस्कस करेंगे, जिसमें कि हम हिमाचल जीके से रिलेटेड जो क्वेश्चन आए थे और हिंदी से रिलेटेड जितने क्वेश्चन आए थे उन्हें डिस्कस करेंगे। उनके आंसर्स और उनके एक्सप्लेनेशन साथ साथ में आपको दूंगी, तो वीडियो अच्छे से और ध्यान से देखिएगा, ये आपके आने वाले एग्जाम में डेफिनेटली हेल्पफुल होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। हिमाचल जीके से रिलेटेड जो फर्स्ट क्वेश्चन था उसमें पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश का निम्नलिखित कौन सा स्थान अपने जिले के साथ सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ, तरफ आपको विलेजेस दिए हुए हैं और दूसरी तरफ डिस्ट्रिक्ट्स के नाम दिए हुए हैं। आपने बताना है कि इनमें से कौन सा स्थान जो है वो अपने ज़िले के साथ सही से मैच नहीं है। खडराला लाहौल स्पीति में बताया गया है, शिलारू शिमला में, सरचू लाहौल स्पीति और नीचर किन्नौर। तो इसमें से सही मेल जो नहीं है वो है ऑप्शन ए का। ऑप्शन ए खडराला लाहौल स्पीति में नहीं है, ये शिमला में पड़ता है। शिमला की रोहड़ू तहसील जो है वहाँ पे ये गाँव स्थित है। ये शिमला का ओल्डेस्ट ट्रेडिंग सेंटर है अपर शिमला के लोगों के लिए। तो ये मैच जो है वो सही नहीं है, बाकी सभी मैच जो हैं बिल्कुल सही हैं। शिलारू शिमला में ही स्थित है। शिलारू जो है वो शिमला की ठियोग तहसील में एक गांव पड़ता है। सरचू की बात करें तो ये लाहौल स्पीति में ही है। ये हिमाचल और लद्दाख की बाउंड्री पे स्थित है और ओल्डेस्ट सिल्क रूट है। ये इंपॉर्टेंट गांव है, इसीलिए ये इन डिस्ट्रिक्ट्स के साथ मैच करके पूछे गए हैं। नीचे जो है ये किन्नौर में ही स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश की पाटलीखुल नदी के बारे में निम्नलिखित कौन सा सही है। पाटलीखुल नदी जो है, यहाँ आपको बताना है कि इन फोर ऑप्शंस में से सही विकल्प कौन सा है। रावी नदी की सहायक नदी है, सतलुज की, ब्यास की या फिर चिनाब की। तो पाटलीखुल नदी के बारे में अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो आपको इतना आइडिया है कि पाटलीखुल जो जगह है ये कहाँ पड़ती है, ये कुल्लू में पड़ती है। कुल्लू में एक इकलौती नदी जो है ब्यास फ्लो करती है। तो यहाँ से भी आप आइडिया लगा सकते हैं। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, ये ब्यास नदी की सहायक नदी है। देखिए, हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2022 तक इकाइयों की सही संख्या की पहचान निम्नलिखित से कीजिए। इकाइयों की संख्या बतानी है, ब्लॉक्स जो हैं हिमाचल में 2022 तक टोटल कितने थे, तो इसका सही आंसर होगा 88। ये पिक्चर देखिए, इसमें आपको डाटा प्रोवाइड किया गया है जिसमें कि आपको तहसील, blocks, sub divisions, town, cities और इनहेबिटेड विलेज सब जो हैं डाटा प्रोवाइड किया गया है। ये आपके लिए हेल्पफुल होगा, इसे राइट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, मार्च 31 2022 तक हिमाचल प्रदेश में डीजल की कुल संभावित ऊर्जा क्षमता कितनी थी? ये थी 0.3 मेगावाट। तो ए ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस निम्नलिखित जिले में इक्कीस बाईस में सबसे कम मकानों की आर्थिक सहायता थी? जो हाउस सब्सिडी दी जाती है वो सबसे कम किस डिस्ट्रिक्ट को दी गई थी? फोर ऑप्शंस में से आपको फाइंड आउट करना है, तो फोर ऑप्शंस में से सही आंसर होगा किन्नौर। फर्स्ट नंबर पे वैसे लाहौल स्पीति थी और सेकंड नंबर पे किन्नौर थी, बट यहाँ पे लाहौल स्पीति ऑप्शन में नहीं है, तो किन्नौर जो है करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर पे किन्नौर और थर्ड पे कुल्लू थी, जो कि 2021-22 में इन्हें लोएस्ट हाउस सब्सिडी दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के बैंकों में सितंबर 2022 तक धनराशि अनुपात दर, जिसे कि क्रेडिट डिपॉजिट रेशो इंग्लिश में कहा जाता है, कितनी थी? तो ये रेशो थी अप्रोक्सीमेट 39.10। अगर हम ऑप्शंस को सही से देखें तो ऑप्शन बी जो है नियरेस्ट आंसर हो रहा है, तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2022 तक हिमाचल प्रदेश में फलों की उपज में सेबों द्वारा शामिल ज़मीन की पहचान कीजिए। तो इसका सही है ऑप्शन होगा 48.8 प्रतिशत से ऊपर। नेक्स्ट देखिए, किस निम्नलिखित हिमाचल प्रदेश के ज़िले में सबसे अधिक भौगोलिक वन क्षेत्र हैं? तो इसका सही उत्तर जो है वो चंबा डिस्ट्रिक्ट आएगा। फोर ऑप्शंस में से सबसे ज़्यादा वैसे जो हैं भौगोलिक वन जो हैं वो लाहौल स्पीति में हैं और सबसे कम ऊना में है, बट ऑप्शन में लाहौल स्पीति नहीं है तो यहाँ पे चंबा जो है वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश के बजट 23-24 में निम्नलिखित कौन से वित्तीय घाटे का अनुमान है? तो इनमें 9,900.14 करोड़ जो है घाटे का अनुमान है, तो सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आप देखिए, all India survey on higher education enrolment report में कौन से राज्य केंद्र शासित प्रदेश को हिमाचल प्रदेश से ऊपर रखा गया है? इस रिपोर्ट में तमिलनाडु को हिमाचल ऊपर, हिमाचल प्रदेश से ऊपर रखा गया है। बी ऑप्शन जो है इसका सही आंसर होगा। All India survey on higher education enrolment report जो है इसको शॉर्ट में ए I S H E बोला जाता है और इसे इस रिपोर्ट को रिलीज़ कौन करता है? इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया जाता है ministry of education government of India के द्वारा। और इसमें एक रिपोर्ट में टोटल स्टूडेंट्स भी पूछे जा सकते हैं कि इस रिपोर्ट के अनुसार टोटल कितने स्टूडेंट्स जो हैं वो हायर एजुकेशन में इनरोल्ड हैं, तो ये भी आप याद रखें 4.33 करोड़ स्टूडेंट्स जो हैं वो हायर एजुकेशन में इनरोल्ड हैं ऑल इंडिया में इस रिपोर्ट के अनुसार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, शिरकिन का त्यौहार किन्नौर हिमाचल प्रदेश में किस महीने में मनाया जाता है? शिरकिन का त्यौहार जो है किन्नौर में मनाया जाता है, तो आपको मंथ जो है वो बताना है किस महीने में ये मनाया जाता है। शिरकिन के त्यौहार को शेरकंठ महोत्सव भी कहा जाता है किन्नौर में और ये कार्तिक माह में मनाया जाता है। कार्तिक माह कब होता है? अक्टूबर नवंबर में। तो सी ऑप्शन जो है इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की प्रसिद्ध चित्रकार अमृत शेरगिल के बारे में निम्नलिखित पर निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला है, उनका जन्म फ्रांस में हुआ था, वो जवाहरलाल नेहरू से मिली थी। वो वर्ष 1932 में मुल्कराज आनंद उससे मिले थे। उन उसने यंग गर्ल्स शीर्ष चित्रकला बनाई थी। तो ये फोर ऑप्शंस आपके पास दिए गए, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा कॉम्बिनेशन सही है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अमृत शेरगिल के जन्म के बारे में, क्योंकि यहाँ पे बताया गया है कि इनका जन्म फ्रांस में हुआ था, बट इनका जन्म जो है वो हंगरी की कैपिटल बुदापेस्ट में हुआ था, इसीलिए फर्स्ट जो है वो ऑप्शन गलत हो जाता है। अब कॉम्बिनेशन में जहाँ भी फर्स्ट होगा वो गलत हो जाएगा, वो हमारा आंसर नहीं हो सकता। नेक्स्ट देखिए, हमारे पास ये है कि इन्होंने यंग गर्ल्स चित्रकला जो है वो बनाई थी, ये बिल्कुल सही है। तो फोर्थ कॉम्बिनेशन कहाँ पे है? ओनली बी में है, तो बी जो है वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश में सशुर गोम्पा की पहचान निम्नलिखित स्थान से कीजिए। सशुर गोम्पा जो है ये हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में स्थित है और अगर पर्टिकुलर लाहौल स्पीति का एरिया पूछा जाए तो ये है लाहौल वैली में। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, Lahaul valley means option D जो है वो करेक्ट आंसर होगा। लाहौल स्पीति तभी आंसर आएगा जब आपसे डिस्ट्रिक्ट पूछी जाए कि सशुर गोम्पा जो है वो कहाँ, किस जिले में स्थित है, तो आपका लाहौल स्पीति आंसर होगा। और पर्टिकुलरली अगर आपसे प्लेस पूछा जाए तो ये लाहौल वैली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है हिमाचल जीके का। अंग्रेजों ने किस निम्नलिखित शिमला हिल स्टेट को दूसरों के बाद में सनंद अनुदान की? सनंद अनुदान जो है सबसे लास्ट में की गई थी थरोच को। सी ऑप्शन जो है इसका सही आंसर होगा। अदर जो भी हिल स्टेट्स हैं शिमला की, इनको 1815 में सनंद जो है वो दे दी गई थी, बट थरोच हिल स्टेट को अदर के कंपैरिजन बाद में जो है सनंद अनुदान की गई थी। तो सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। अब हम हिंदी के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। हिंदी के टोटल टेन क्वेश्चन पूछे गए थे। फर्स्ट क्वेश्चन हिंदी का है, न प्रत्यय से निर्मित शब्द। कौन सा ऐसा शब्द है जो न प्रत्यय से निर्मित है? प्रत्यय क्या होते हैं? जो शब्द के लास्ट में लगते हैं। तो यहाँ पे सही ऑप्शन होगा चलन। चलन जो है वो न प्रत्यय से निर्मित है, अदर सभी जो है वो उनमें न प्रत्यय जो है वो यूज नहीं किया गया है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से वो शब्द चुनिए जो उपसर्ग की भिन्नता के कारण अन्य सभी से अलग है। मीन्स ये रिलेटेड क्वेश्चन है उपसर्ग से रिलेटेड। उपसर्ग और प्रत्यय से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर वन में अक्सर आ रहे हैं हिंदी में। तो यहाँ पे सही आंसर होगा अनंत। अनंत जो है इसमें उपसर्ग होगा अ और न में हलंत लगा हुआ, बाकी सभी जो हैं इनमें अन प्रत्यय है, कंप्लीट न है, यहाँ पे आधा न है, यहाँ पे पूरा न है। तो ये जो डिफरेंस है इनमें उपसर्ग के बेसिस पे, उससे अनंत जो है वो डिफरेंट होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तब राम ने कहा, हे विभीषण, शौर्य और धैर्य मेरे रथ के दो पहिए हैं, रेखांकित पद में कारक है। हे, इसमें कौन सा कारक है? इसमें संबोधन कारक है। सबसे इजी कारक जो पहचाना जा सकता है वो संबोधन कारक है। सी ऑप्शन इसमें सही है। नेक्स्ट देखिए, सार्वजनिक स्थल पर धूम्रपान मना है, रेखांकित पद विशेषण का भेद है। सार्वजनिक यहाँ पे शब्द बताना है आपने कि विशेषण का कौन सा भेद है। स्थानवाचक, गुणवाचक, परिमाणवाचक या संख्यावाचक। संख्यावाचक नहीं हो सकता, संख्यावाचक एक दो तीन ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ है। स्थानवाचक भी नहीं है, किसी स्थान का बोध नहीं करवा रहा है। यहाँ पे गुणवाचक जो है वो सही आंसर होगा, क्योंकि सार्वजनिक स्थान है, ये कैसा स्थान है? सार्वजनिक। तो ये स्थान की गुण, स्थान के गुण को बता रहा है, इसलिए कौन सा विशेषण है? गुणवाचक विशेषण है। नेक्स्ट देखिए, मुझे चोर उचक्कों से बहुत डर लगता है। चोर उचक्के इसमें आपने संज्ञा का भेद बताना है। संज्ञा का कौन सा भेद बताना है आपने? जो रेखांकित पद है, चोर उचक्के। चोर उचक्के ये एक पूरी जाति के बारे में बता रहे हैं, तो ये जातिवाचक संज्ञा होगी। मुझे कौन पुकार रहा है, रेखांकित पद सर्वनाम का भेद बताइए। कौन, प्रश्न पूछ रहा है उसमें कि कौन मुझे बुला रहा है, तो प्रश्नवाचक सर्वनाम ये होगा। नेक्स्ट देखिए, अकर्मण्य समस्त पद पर किस समास का उदाहरण है? अकर्मण्य समास का पहले अगर हम अगर हम समास विग्रह करें तो इसका समास विग्रह होगा न कर्मण्य। न कर्मण्य, न कर्मण्य मीन्स इसमें कौन सा समास होगा? नच तत्पुरुष समास होगा। डी ऑप्शन जो है वो सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, कृश का विलोम शब्द बताइए। पहले तो आपको इसका मीनिंग पता होना चाहिए। कृश शब्द होता है कमजोर, पतला, दुबला पतला इंसान, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं या कमजोर पर्सन के लिए यूज करते हैं। तो इसका विलोम पता आपको फाइंड आउट करना है, तो इसका विलोम जो है वो दृढ़ होगा। कल कानन कुंडल मोर पखा उर पे बनमाला विराजती है, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अलंकार के बारे में आपको आइडिया अगर नहीं है तो थोड़ा सा मैं आइडिया आपको दे दूं कि मेन जो है इसमें तीन प्रकार के अलंकार होते हैं, जिनमें सबसे पहले और सबसे इजी जो है वो अनुप्रास अलंकार होता है। अनुप्रास अलंकार कौन सा होता है? जब कोई भी आपको पंक्ति दे दी जाए और उसके पहले शब्द को बार बार यूज़ किया जाए। जैसे यहाँ देखिए, कल कानन कुंडल, पहला जो शब्द आ रहा है उसका पहला वर्ण देखिए, क क क, तो बार बार इसे दोहराया जा रहा है क वर्ण को, मीन्स इसकी पुनरावृत्ति बोलते हैं हिंदी में इसे, कि एक वर्ण को, एक वर्ण की बार बार पुनरावृत्ति हो तो वो कौन सा अलंकार होता है? वो अनुप्रास अलंकार होता है। तो सी ऑप्शन जो है इसका सही आंसर होगा। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.